नवस्कार सरकारी नौकरी बैंक के यूटीव चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज मैं आपको IBPS से जुड़ी हुए कहम जानकारी देने जा रहा हूँ तो इसे शुरू करने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो च कैसे अपलाई कर सकते हैं क्या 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 चाहिए ओके जो यह पद्ध है इनमें से हिमाचल के लिए 40 पोस्ट निकली हुई है और जो 18 पोस्ट जर्णर के लिए SC के लिए यहाँ पे 9 पोस्टे हैं ST के लिए 1 और OBC के लिए 9 पोस्टे हैं और जो हमारे Economic Bicker Section के हैं उनके लिए यहाँ पे 3 पोस्टे रहेंगी इसके लिए जो Qualification रहेगी वो आपके पास graduation की degree होनी चाहिए और अगर हम age limit की बात करें यहाँ पे तो जो age limit रहेगी यहाँ जो minimum age होनी चाहिए वो 20 वर्स होनी चाहिए और जो maximum age है वो 28 वर्स होनी चाहिए ओके जो और application fees की बात करें तो जो application fees है वो SC, ST, PWD और एक्सरिसमेन है उनके लिए 175 रहेगी और जो बाकी अदर बचे हैं उनके लिए 850 रुए यहाँ पे जो है examination fees रहेगी अगर इस application की starting date की बात करें तो इसकी registration start होगी 29-2020 से और इसकी जो last date रहेगी वो 23-9-2020 रहेगी और जो हमारा pre-exam होगा इस post के लिए वो 5-12, 12-12 और 13-12 को conduct करवाया जाएगा बाकी जो main exam होगा वो 24-1-2021 को यहाँ पे conduct करवाया जाएगा तो आप लोग जल्दी से इस post के लिए apply कर दीजिए क्योंकि कल से इसकी registration start होने वाली अगर हम इस examination के इसले बस की बात करें तो जो आपका pre-exam होगा उसके लिए English, numerical ability, reasoning यह आने वाले है जो total question वो 100 रहेंगे और maximum number भी यहाँ पे 100 रहेंगे इसके लिए जो आपको time मिलेगा वो 60 minute का मिलेगा अगर यहाँ पे main की बात करें तो journal finance awareness होगी, English होगी यहाँ पे reasoning ability, computer aptitude और quantitative aptitude होगा इसके लिए जो total question होगे 190 होगे और total marks दोस्तों होगे इसके लिए जो आपको time मिलेगा वो 160 minute का मिलेगा यहाँ पे तो आप इन भरतियों के लिए जल्दी से apply कर सकते हैं दोस्तों ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा और आ